हाँ तो भाई स्वागत है अपनी जनता का नए एपिसोड में। आज का जो पॉडकास्ट होने वाला है Night tallk का, ये होने वाला है एकदम डिफरेंट, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे डिसऑर्डर की which is called split personality, जिसमें मल्टीपल Personality ट्रेट्स एक सिंगल ह्यूमन बीइंग के अंदर वो एक्सपीरियंस करता है। उसको अलग अलग बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स होते हैं, इंसान ही बदल जाता है पूरा अपने आप में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, आज हमारे साथ मौजूद है नताशा जी एंड खुशी। और नताशा वो हैं जो ये फेस करती थी पहले, इनके साथ ये हुआ करता था, तो आज हम जानने वाले हैं। तो ओवर टू you Natasha, बताइए कब की बात है और क्या होता था, कैसे आपने इसकी थेरेपीज ली, बाद में कैसे आप ठीक हुए और स्टार्टिंग में कैसे होता था, बताइए।
मैंने ट्वेल्थ स्कूल ही पास आउट किया था और अ, उसके बाद अ, मेरे को लाइक मैं सो रही हूँ, मुझे ऐसा फील हुआ जैसे बहुत सारे लोग हैं मेरे आसपास। तो एक दो दिन तक कांस्टेंट फैक्टर पे ही होने लगा मेरे साथ। उसके बाद मैंने अपनी दादी को बताया, मेरी दादी को लगा वैसे ही मतलब एक डर होता है ना, वही नॉर्मली होगा। तो वो मुझे मंदिर वगैरह ले गई कि ऐसे ऐसे चीज़ें हो रही हैं, धागा वागा दे दो, मतलब इसको डर फील हो रहा है। उन्होंने मुझे धागा वागा दे दिया। सो वो हुआ क्या, ग्रेजुअली मतलब लाइक मुझे उसके बाद डिसऑर्डर्स होने लगे, मैं अपनी पर्सनालिटीज़ चेंज करने लगी। खाना मेरे आगे रखते थे तो एकदम ही मतलब मेरे को ये नहीं खाना है, मुझे चिकन ला के दो।
हाँ, यूजुअली इसको कंसिडर ही पैरानॉर्मल से करा जाता है और कि इसके अंदर कुछ आ गया टाइप्स। तो आपके साथ जब ये चीज़ें शुरू हुई, जब कि ये मेरे को चिकन ला के दो वाली, आप अपने सेंसेस में थे, आपको पता चल रहा था आप चिकन मांग रहे हो या फिर वो डिसऑर्डर का ही पार्ट था कि एकदम ही आप अपनी Personality भूल गए?
स्टार्टिंग तो आपको पता होता है आप क्या कर रहे हो, आपको क्या चाहिए। वो धीरे धीरे ग्रेजुअली आप अपने पेरेंट्स से, फैमिली से, आपको किसी के साथ रहना ही नहीं पसंद आएगा। एकदम रूम अल, अलग, एकदम अकेले हो जाओगे आप।
और ये हो क्यों रहा था, इसकी वजह पता चली?
अ, हाँ, मुझे बाद में पता चला जब मैं इबास गई, जब मेरा ट्रीटमेंट स्टार्ट हुआ वहाँ पर। देयर इज़ my boyfriend और मेरा एक उनके साथ फ्रेंड था, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया। उससे पहले मेरे घर वाले लाइक सबको लग रहा था कि भूत प्रेत आ गया है। पहले मैं किसी और के पास गई, बाबा वगैरह के पास, फिर दूसरे चेंज किए तो कुछ नहीं हो रहा था, सिर्फ पैसे ही वेस्ट हो रहे थे, कुछ नहीं करते थे। पीपल are opportunist.
थोड़ा बताओ डिटेल में और क्या क्या आप चीज़ें मतलब हरकतें घर में चल रही थी आपके साथ, जैसे आपने बोला मुझे अब चिकन चाहिए, तो थोड़ी और बताओ।
मैं हाँ, मतलब बहुत ज़्यादा हॉन्ट होने लग गए, मेरे घर वालों को भी लगने लगा कि ये क्या हो रहा है। पहले तो मैं अपनी दादी की गोदी में सोती थी नॉर्मली, वो पकड़ के रखती थी कि एकदम से फिट्स पड़ रहे हैं, एकदम से Personality चेंज हो रही है, इसको हो क्या रहा है। तो उसके बाद धीरे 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 लाइक जैसे यूजुअली
आवाज़ भी चेंज हो जाती थी
बिल्कुल आप नॉर्मली आठ घंटे तक सोते हो, नौ घंटे तक सोते हो, मैं तीन तीन दिन तक सोती थी।
तीन दिन?
हम्म।
और वेट वगैरह भी गेन हो रहा था आपका, ऐसा भी कुछ था?
वेट वगैरह पे तो कोई अफेक्ट नहीं पड़ रहा था, भूख भी बहुत ज़्यादा।
शक्ल पे?
हाँ बिल्कुल, आपकी बॉडी जब आपको फिट्स पड़ते हैं ना तो आपकी बॉडी एकदम ख़त्म हो जाती है, हाथ पैर बिल्कुल लाइक उसके बाद you can not even walk उठ के।
बट कुछ पर्सनालिटीज़ में आप बता रहे थे एनर्जी बहुत ज़्यादा आ जाती है, वो कैसे होता था?
हाँ, कुछ Personality के बाद वो जब कुछ ऐसा हो रहा है जैसे पापा ने मम्मा को डांट दिया या कुछ ऐसा बोल दिया, सो वो एकदम से ही लाइक मैं ऐसे लिफ्ट कर लेती थी चीज़ें, कैसे मतलब लाइक बहुत ज़्यादा एनर्जी आ जाती थी, लाइक पापा मारना स्टार्ट कर देती थी फिर।
अच्छा।
क्या लिफ्ट कर लेती थी अगर तू बता सक
I can lift the body.
मतलब तू हवा में?
हाँ हाँ, मैं हवा में नहीं, मतलब
अबे ये हवा में नहीं, ये किसी और को लिफ्ट कर लेती थी।
फिर घर वाले बाँध के मतलब मुझे सुलाने लगे कि एकदम से कुछ मतलब कोई जा रहा है आ रहा है तो कहीं कुछ होना। फिर बहुत ज़्यादा सोती थी, चार चार दिन तक सोती थी, उठती थी तो एकदम से ही बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती थी, ये ला के दो वो ला के दो,
और जैसे तू सो रही है तीन चार दिन तक लगातार, बीच में बीच में कोई उठाने आता है तो फिर कैसे रिएक्ट करती थी, कुछ पता है उस बारे में?
खाना चाहिए बहुत। अगर नॉर्मल हो गई हूँ, सोकर उठ गई हूँ, नॉर्मल हूँ तो बिल्कुल नहीं, बट अभी बीच बीच में पता ही नहीं चलता था। स्टार्टिंग तो बहुत ज़्यादा ही होने लग गया था, बहुत ज़्यादा ही था, मतलब कांस्टेंट रहता था पाँच पाँच दिन तक। ओके, मैं एक इंसिडेंट बताती हूँ। मैं पहले इवेंट्स करती थी, सो मैं ऑटो में बैठी हूँ अपनी फ्रेंड्स के साथ, मेरी नेबर्स ही थी वो दीदी, मेरे को इवेंट्स पे लेके जा रही थी, मैं नॉर्मल इवेंट्स करने जा रही हूँ, वहीं पे बैठी हूँ ऑटो में, एकदम से I was like दीदी मेरे को यहाँ पर ना कुछ दिख रहा है, सामने दिख रहा है आपको, यहाँ पे एक औरत बैठी हुई है। तो दीदी वॉज लाइक ये पागल हो गई, ये कैसी बातें कर रही है। तो आ, मतलब आपकी एनर्जीज इतनी स्ट्रांग होती है, आप यहाँ बैठे हो और दूसरा बंदा वहाँ बैठा है, वो क्या कर रहा है, आपको पूरा सिनेरियोज दिखते थे, विजुअलाइजेशंस होती थी,
बट वो रियल नहीं होती थी।
कहाँ बैठा है मतलब वो लोग बहुत दूर बैठा है वो आप?
मैं देख लेती थी।
रियल होती थी।
If the person is connected to me, जैसे मेरा बॉयफ्रेंड था, he was connected, और एक बार ऐसे वो बैठा हुआ था, I was like तुम कहाँ हो, he was like मैं घर पर हूँ। सो I don't know वो कैसे था, मुझे नहीं पता, ऐसा मेरे बॉयफ्रेंड ने बोला, it was true. मैं उसको बोल रही हूँ अच्छा हाँ वहाँ पर एक uh, मंजी बिछी हुई है, दादाजी लेटे हुए हैं और तूने रेड कलर की uh, वो पहनी हुई है, शॉर्ट्स पहन रखी है ब्लैक टी शर्ट के साथ। उसने सेकंड्स में फ़ोन काट दिया।
अच्छा। हाँ आदमी की फट जाएगी बस, वो लोगेगा इससे कैसे पता लगा
पर ये कैसे हो रहा है यार, ये तो अनरियल चीज़ है।
हाँ मुझे भी नहीं पता था ये कैसे हो रहा है, उसने सेकंड्स में ही फ़ोन काट
सिर्फ फोन काटा है ब्रेकअप कर लिया उसके?
अब ब्रेकअप तो नहीं किया, फ़ोन काट दिया कि उसको लगा कि ये क्या हो रहा है, मतलब एकदम से। तो पहले उसको चीज़ें रियलाइज़ नहीं हुई, फिर धीरे धीरे जब उसको लगा कि कि यार इसको तो सब पता चल रहा है, कैसे।
और भी एक दो बार, और भी एक दो बार ऐसी चीज़ें।
मेरे को सिर्फ सिर्फ रात को ही बताती थी उसको वो चीज़ें, जब सुबह होती थी मुझे खुद नहीं याद होती थी मैंने क्या बोला है उसको, मुझे खुद नहीं याद होता था।
अच्छा।
मैंने
और जब आप नॉर्मल स्टेट में वापस आते थे, जैसे आप सपोज तीन दिन बाद सो के उठे हो, तो आपको पता था कि you are not yourself, आप तीन दिन तक सो ही रहे थे, या आपको लगता था मैं तो नॉर्मल हूँ, क्या चल?
हाँ नॉर्मल उठी हूँ मैं, मम्मा खाना दे दो।
और फिर जब घर वाले बताते थे कि तुम तीन दिन तक सो रहे थे तो how do you use to react, कि तुम मतलब उस चीज़ को मानते थे कि ऐसा हो रहा है?
नहीं बताते थे क्योंकि उनको लगता था अगर फिर से ऑफेंड हो गई तो।
अच्छा।
हम्म, फिर उसी Personality में चली गई।
फिर से ऑफेंड हो गई, फिर से पर्सनालिटीज़ में आ गई, तो फिर क्या करेंगे हम। तो we went to बहुत सारे बाबाज के पास गए, उन्होंने मतलब बोला ये कराना है वो कराना है, हरिद्वार गए, वो बहुत ज़्यादा बिठा देते थे, बहुत सारी चीज़ें आसपास रख देते थे।
उन उनके सामने भी आता था आपको?
हाँ हाँ।
तो उस टाइम पे वो कैसे रिएक्ट करते थे, वो क्या बोलते थे कि ये कुछ नेगेटिव है?
इसके अंदर बहुत सारे जिन हैं, एक आत्माएं नहीं है इसके अंदर, इसके साथ दस दस, इसके अंदर दस दस आत्मा हैं, तो दस तरह की सोल्स हैं इसमें, जिन है इसके अंदर, इसीलिए इतनी हैवी हो रही है, मतलब सब पे हावी हो रही है, इसलिए सबको मार रही है।
हाँ।
तो वहाँ से ठीक नहीं हुई, छः महीने बाद फिर दोबारा कहीं और गई, वहाँ से ठीक नहीं हुई। तो बस ऐसे ही चल रहा था। तो पीपल are opportunist, अकेला छोड़ दो, अकेले में क्या करते थे वो एडवांटेज मतलब लेने की कोशिश करते थे कि चलो कुछ तो हो जाए।
अच्छा।
हाँ,
मतलब जहाँ पर तू विजिट करती थी अपने आप को दिखाने के लिए वो लोग।
मैंने मैं तीन चार, चार से पांच लोगों के पास गई हूँ, सब ऐसे ही थे।
सबने एक इसे अकेला छोड़ दो।
हाँ, सब ट्राई करने की कोशिश करते थे, क्योंकि उनको ऐसा लगता था कि याद तो रहेगा नहीं, अभी तो उस Personality में है ये।
हाँ।
बट उस Personality में भी मेरी चीज़ें इतनी चेंज होती थी कि मैं मार देती थी, मतलब that's the realise, अलग अलग Personality होती रहती थी ना, क्योंकि
कितनी पर्सनालिटीज होती थी?
I guess ten, ten eleven.
तू बता सकती है, एक एक करके बता सकती है कि ये ये होता था।
घर वालों ने जैसे बताया बाद में।
हाँ, घर वालों ने जैसे बताया कि कभी लाइक ऐसे तू मतलब कोई भी मतलब जैसे मर्दों की आवाज़ भी निकालने लग गई थी, समटाइम फीमेल्स की अलग अलग ही आवाज़ें निकल रही है। मैं मतलब जो मेरे बॉयफ्रेंड ने लास्ट टाइम जो रिकॉर्डिंग करी थी, he said कि you were saying कि तेरा नाम लाइक आदिति है, you are Bengali, इस कॉलेज से है, यहाँ रहते हो तुम, मतलब इस तरह से मैं वो पूछता था, क्वेश्चंस कर रहा था। और उसके बाद धीरे धीरे और क्वेश्चंस बढ़ने लगे तो मैं और ऑफेंड होने लगी। Then उसके बाद उसने मुझे रियलाइज़ कराया कि ये मैं खुद कर रही हूँ।
कैसे रियलाइज कराया?
ऑब्वियसली वो मेरे से, आपने जैसे मुझसे क्वेश्चंस करे कि क्या नाम है तुम्हारा, कहाँ रहते हो, कौन से कॉलेज में, चलो हम चलते हैं आपके साथ, चलो मेरे को लेकर, तो वहाँ पर मैं नमूँ कि मैं नहीं जाऊँगी। उसके बाद जैसे कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते थे ना जो मेरे को नहीं पता होते थे, तो फिर मैं लाइक मैं रिलीज़ हो जाती थी खुद से, गिर गई, मतलब जैसे गिर जाते हैं तो ख़त्म, कि और क्वेश्चंस ही मत करें मेरे से।
और और क्या क्या चीज़ें जैसे तुमने बोला कि तुम किसी को भी लिफ्ट कर लेती थी, तो वो कितने कितना भारी है ऑब्जेक्ट या किसी पर्सन को तुम लिफ्ट करते थे, कितना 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 भारी होते थे वो?
हाँ हाँ, पर्सन को मतलब उनका वेट होता होगा। मेरे पापा वो is like sixty के जी और उनको मैंने ऐसे गर्दन से पकड़ लिया था कि बाहर निकल, कौन है तू, तूने मेरे तूने इसको डांटा कैसे, मतलब मम्मा को डांटा कैसे खाने के लिए कि नमक कम है, कि बोल कैसे दिया, कौन हो तुम।
पर ये सारा तो ऐसा लग रहा है कि साइकोलॉजिकल नहीं, सही में कुछ घुस गया था।
पैरानॉर्मल इसको रिलेट करते होंगे ना वैसे पैरानॉर्मल से लोग।
हाँ।
मेरे को जो भी देखेगा वो उसको यही लगेगा कि मेरे अंदर लाइक था, ऐसा कुछ था मेरे अंदर, हंड्रेड एंड वन परसेंट
हम्म। कुछ है।
और तू पक्का श्योर है कि नहीं था?
नहीं था।
क्यों ऐसा क्यों लगता है तुझे?
It's been now three years, I am okay, मैं फाइन।
जब इबाज में मेरा ट्रीटमेंट हुआ, अब ठीक हूँ मैं।
थोड़ी ट्रीटमेंट की बात करते हैं, जब तुम वहाँ पे गई तो कैसे ट्रीट किया तुम्हें, कुछ एक्सरसाइज बताया करते थे या फिर कोई थेरेपीज थी, क्या होता था?
मैं बहुत सारे डॉक्टर्स के पास गई, उसके बाद मेरे को भी नहीं पता था कि मेरा मेरे को मतलब Split Personality डिसऑर्डर के इश्यूज़ हैं। सो, मैं जब एक मेन डॉक्टर से मिली इबाज में, तब उन्होंने मुझे बोला that's we call anxiety attack. उन्होंने कुछ और भी नाम लिया था, वो मुझे अभी नहीं पता है। उन्होंने बोला ये एनजाइटीज़ है, इसका अटैचमेंट था इसके दादाजी से बहुत ज़्यादा, वो बहुत पैम्पर करते थे, वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगा। पापा बिज़ी हैं, शॉप्स में बिज़ी हैं, काम में बिज़ी हैं, घर पे कोई नहीं है, तो वो एक अटैचमेंट जो था वो बचपन से जो धीरे धीरे था ना, वो एकदम से बाहर आ गया मेरा। तो मुझे आ, मैं अटेंशन सीकर थी, मैं अटेंशन के लिए ये सब चीज़ें कर रही।
ओह, और आपको पता भी नहीं था ये चीज़। तो वो कौन समझदार इंसान था जिसने आपको रेफ़र करा कि आप साइकोलॉजिस्ट को भी कंसल्ट करो, क्योंकि यूजुअल केसेस में तो हमेशा लोग यही रेफ़र करते हैं कुछ आ गया कुछ हो गया।
He was my boyfriend और उनका फ्रेंड था, that's Chandar and Sumit Tiwari.
अच्छा।
हाँ, उन्होंने मुझे बहुत अच्छे से गाइड किया। ऐसा नहीं है मतलब कि मेरे साथ चीज़ें गलत नहीं होती थी, होती थी तो मैं एक बारी इंडिया गेट में भी थी, मैं गिर गई थी, तो उन्होंने, वो दोनों मेरे साथ थे, मतलब टॉल स्टैंड एवरीवेयर।
और क्या क्या होता था जैसे तुम कभी ये तो तुमने घर में कुछ हो गया चलो फादर के साथ या फिर मतलब उनके, तो बाहर पब्लिकली और क्या क्या होता था कुछ बताओ।
पब्लिकली मैंने बताया ना मैं ऑटो में हूँ, पब्लिकली मेरे को, मैं ऐसे बैठी हुई हूँ, मैं मेरे मेरा इवेंट चल रहा है, एकदम से मैं आकर मतलब ऐसे बैठी हूँ और एकदम से लाइक ऐसे दीदी के पास गई और दीदी डर गई, यार इसको क्या हो गया है, ये ऐसी बातें क्यों कर रही है।
क्या बातें करते थे?
I was like कि मेरे साथ वहाँ चल रहे हो, दीदी वॉज लाइक कहाँ चल रहे हो, मैंने कहा आप नहीं चल रहे हो, आपने मुझे बोला था ना आप मुझे घुमाने लेके जाओगे। तो दीदी वॉज लाइक मैंने तेरे को कब बोला नताशा, हम इवेंट पे है ना अभी, इवेंट पे है, कौन सा इवेंट, मैं यहाँ नहीं रहती, मुझे इंदौर छोड़ के आओ। तो मैं कहीं पर भी चली जाती थी लाइक वॉक करते हुए, कहाँ जा रही हूँ मुझे पता ही नहीं है, मेरे घर वाले ढूंढ रहे हैं कहाँ चली गई, मेरी मेरी दी मुझे छोड़ने आई ढूंढ कर कि इसकी तबीयत ठीक नहीं है, प्लीज़ इसका ध्यान रखो। उन लोग वो भी डर गए थे।
तो इस टाइम पे घर वाले क्या करते थे जैसे तू कहीं भी चली जाती थी?
नहीं, एक सर्टन टाइम के बाद तो फिर नहीं भेजा ना उन्होंने, जब उनको खुद को भी लगने लगा कि बहुत ज़्यादा चीज़ें तबीयत ख़राब हो रही है उसकी, फिर नहीं भेजते थे। घर पे ही थी, अब चार दिन तक घर में सो रही हूँ, मेरे को बांध के रख रहे हैं, तो फिर
बांध के रख रहे हैं? बांध के कैसे?
लाइक चुन्नी वगैरह से, रस्सी वगैरह से पैर वैर को बिल्कुल बांध देते थे, किसी को मारूँ ना, हिट ना करूँ।
अच्छा।
हम्म।
तो जब आप अ, वापस अपनी ओरिजिनल Personality में आते थे तो आपको लगता नहीं था कि मुझे क्यों बांधा हुआ है?
हाँ, तब तो मुझे लगता था खोल देते थे ना तब।
अच्छा।
तब तो मुझे बोल कि तब तो मुझे खोल, मम्मा, मैं I was like मम्मा कहाँ हो, मैंने क्या कर दिया, लाइक अब ये पंजाबी की हो गया है, मैं कुछ कुछ कितना मैं दादी वॉज लाइक नहीं नहीं पुत्र तू कुछ नहीं। मैंने कहा फिर मैंने बांधा क्यों हुआ है, तो वॉज लाइक अरे ऐसे ही भाई आया होगा ना, वो ऐसे खेल रहा होगा तेरे से, मजाक कर रहा होगा उसने, तो कर देता था कभी कभी ऐसे वॉशरूम में कुंडी लगा दी, लाइट बंद कर दिया। वॉज लाइक हाँ अच्छा अच्छा ठीक है हाँ ओके।
ओ ओह बाप रे। और आपकी एपेटाइट कैसी थी? बढ़ रही थी, कम हो रही थी?
बढ़ रही थी भी कम भी हो रही थी, दोनों एकदम से ही बढ़ जाती थी। मतलब एकदम से ही नॉर्मल भी हूँ ना मैं, लाइक Personality मेरे अंदर ही है। मेरे घर वाले, मैं बोलती थी मुझे ये नहीं खाना है, मेरे को कुछ और ला के दो, तो वो तुरंत लेकर आ जाते थे। बहुत ज़्यादा डर हो गया था, बहुत ज़्यादा उनके अंदर खौफ बैठ गया था।
और ये कितने टाइम तक चला था, कितने साल तक था ये पूरा, जब तक तुमने ट्रीटमेंट नहीं करवाया था?
लाइक ट्वेल्थ से अब तक अगर मैं बोलूँ, it's been like seven, six to seven years.
छः साल के बाद तुम किसी के पास फिर गए ट्रीटमेंट के लिए?
तो छः साल तक उन्हें यही लगता रहा पोजेस्ड है।
हाँ, किसी को भी लगेगा, कोई भी मुझे देखेगा तो।
और उन्होंने जब किसी को भी कंसल्ट करा, सबने यही कहा कि हाँ जी पोजेस्ड है।
मैं जब एक लास्ट एक आंटी के पास गई थी, वो मुझे लेके गए थे बालाजी। सो uh, मेरे बॉयफ्रेंड भी वहाँ पर मेरे साथ ही गया था। उसने बोला कि ठीक है, यहाँ पर सब बोलते हैं बालाजी में जाओ ना, जिसके ऊपर भूत होता है ना वो उसका बाहर आता ही आता है। तो मैं बहुत डर डर के जा रही हूँ कि ऐसा हो गया तो, ऐसा हो गया तो, बट मैं बहुत नॉर्मल लाइक दर्शन वर्शन करके बाहर आई, नॉर्मली बाहर आई।
अच्छा।
तो my boyfriend was like कुछ हुआ तुझे? मैंने कहा नहीं। तो he was like मैं तो बोल ही रहा हूँ कि ये तू करती है, जो तेरे को बस एक्सेप्ट करना है खुद से, कुछ नहीं है तुझे। तो वहाँ पर मैंने क्या देखा, वहाँ पर और भी बहुत सारे लोग थे। एक लड़का वहाँ पर था, लाइक वो लड़का कोई नॉर्मल लड़का नहीं है, बहुत एजुकेटेड था, लाइक आईएएस की प्रिपरेशंस कर रखी थी उसने और निकाल चुका था वो आईएएस। सो uh, मैं वहाँ पर गई, वहाँ पर मैं उस लड़के से मिली, वो बिल्कुल वहाँ पे बैठा हुआ है। तो वो जो आ, आंटी थी जो झाड़ फूक करती हैं, काइंड ऑफ ये जो भी चीज़ें करती हैं, तो मैंने उनसे पूछा इसको क्या हुआ है, उसकी मम्मा से बात करी मैंने, तो उन्होंने बोला कि ये कमरे में खुद को बंद रखता है। एंड तो मैंने बोला अच्छा पर फिर ये करता क्या है? तो ये वाज लाइक कि he does sex with the walls,
और
और पिछले तीन साल से ऐसा हो रहा है। तो उनको ऐसा लगा कि इसके ऊपर कुछ है, बट धीरे धीरे ग्रेजुअली मेरी भी चीज़ें ठीक हो रही थी, मुझे भी लगता था कुछ है, बट जब मैं ठीक हो गई तो फिर धीरे धीरे मुझे रियलाइज़ होने लगी चीज़ें कि वो जितने भी लोग हैं ना उनके ऊपर कुछ नहीं है।
ये सारा दिमागी खेल है।
ये सारा आपका दिमाग का खेल है, ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है हम सबकी।
अच्छा, कुछ पब्लिक में हुआ है कभी एम्बैरेस कर दिया हो तूने घर वालों को या बॉयफ्रेंड को कभी ऐसे?
हाँ, इंडिया गेट में मैं गिर गई थी, उस तरह की चीज़ें हो रही थी, तो एकदम से उन्होंने सपोर्ट किया मुझे कि गाड़ी में बिठा दिया कि अभी तो मतलब बहुत सारे लोग देख रहे हैं इसको।
और पब्लिक में चिल्लाना विल्लाना वो होता था?
बिल्कुल, एक बार शूट पे मेरे को अटेंशन नहीं मिल रही थी, शूट चल रहा था, सो लाइक मूवी का शूट था, तो मतलब वो मॉडल को ज़्यादा अटेंशन दे रहे थे, तब मेरी तबीयत भी ख़राब थी, मुझे लगता था मैं बाहर जाऊंगी तो थोड़ा ठीक हो जाऊंगी, बट वहाँ पर भी मुझे एकदम से चीज़ें होने लगी। बट ठीक है, उन्होंने इतनी जल्दी चीज़ें पकड़ी नहीं, उनको लगा शायद यहाँ जयपुर में धूप बहुत है ना, इसलिए शायद इसको इस तरह की चीज़ें हो गई हैं।
और ये जो पाँच छः साल थे, मतलब इसमें तुम कभी बीमार पड़े हो, मतलब मेजर कुछ बीमार हो गए, मतलब उस टाइम कैसा होता था?
बिल्कुल, आप जब इस इन सब चीज़ों में आते हो, जब आपकी ऑब्वियसली आपकी पूरी बॉडी ख़त्म हो जाती है, आप आप बेड से उठ ही नहीं पा रहे, वीकनेस ही खत वीकनेस ही है आपके अंदर, आपकी हड्डियाँ एकदम टूट जाती हैं, ख़त्म।
बिल्कुल नहीं। क्या खा रहे हो क्या नहीं खा रहे, बस आप बैठे हुए हो नॉर्मली, ठीक है ये खाना है ये खाना है, हाँ ठीक है खा रहे हो। तो बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब, ऑब्वियसली मैं अभी तक भी चीज़ें लाइक लाइक मेरी हेल्थ में इश्यूज़ रहते ही हैं, लाइक समटाइम्स अभी भी मुझे विटामिन डी की कमी रहती है, फिर भी मैं मेरी डाइट अभी भी अच्छी है, फिर भी मुझे प्रॉब्लम्स हैं। मेरे को मेरे को मसल्स की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई हैं।
और तू अब्यूजिव भी हो जाती थी घर वालों के साथ भी?
गाली वाली नहीं देती थी, बस हाँ वो Split Personality डिसऑर्डर में जैसी चीज़ें होती है कि इसने मारा कैसे, इसने ये कैसे कर दिया।
और आप अपनी कहानियां भी कुक अप करते हो उस कैरेक्टर के हिसाब।
एग्जैक्टली, मुझे भी नहीं पता होता, बट मैं अलग अलग तरीके से उसको, मतलब मेरे माइंड में क्या चल रहा था मुझे नहीं पता है, मुझे तो पता ही नहीं ना मैंने क्या बोल दिया।
जब आप ट्रीट
बट ऐसे एथिकली वीडियोस बनाना लीगली अलाउ नहीं है किसी की भी।
हम्म।
बट ठीक है, एक बार मेरे बॉयफ्रेंड ने बनाई थी डॉक्टर को दिखाने के लिए ना, तो फिर उन्होंने बोला कि अब भी आप इसे मेरे सामने डिलीट करो क्योंकि आप नहीं बना सकते।
अच्छा।
अच्छा जब जब तुम्हें जब तुम जा रहे थे जैसे अ, कोई कह रहा है कि इसके ऊपर तो भूत है इसको उसके पास ले जाओ तो वो क्या करते थे ट्रीट वो उनका ट्रीटमेंट कैसे हुआ करता था?
ओके, वो जैसे बिठा देते थे, सामान वगैरह मंगाया, इतने नींबू लेकर आओ, इतने नारियल लेकर आओ, लौंग लेकर आओ। सो वो बीच में ना ऐसे सर्कल बनाकर ना, अलग सबका अलग अलग तरीका था। कुछ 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 पपेट पपेट वगैरह रखते थे बनाकर, गुड़िया वगैरह, ये बनाएंगे हम कि देखो इसको पिंच करेंगे तो इसको भी पेन होगा। नहीं, that was act, that was obviously, मतलब मुझे ऐसा लगता था हाँ मुझे कुछ हो रहा है, तब तो ऑब्वियसली मैं इन्फ्लुएंस हो चुकी हूँ ना उन सब चीज़ों से ऑलरेडी।
तो पिंच वाली फीलिंग भी नहीं आती थी तुझे?
नहीं, वो होती थी, वो मेरे खुद का ही मतलब डेल्यूजन ही था।
मतलब वो आपके माइंड को ऐसे एटमॉस्फेयर में बांध लेते थे कि अब
जो वो बोल रहे हैं वो आप बिलीव कर रहे हो उस चीज़ को अपनी बॉडी पे एक्सेप्ट कर रहे हो कि हाँ ये हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल हो रहा है। तो वो वही सब झाड़ फूक करना, मेरे घर वाले वहाँ पे बैठे हुए हैं, वो भी देख रहे हैं क्या हो रहा है क्या हो रहा है। रचना मतलब लाइक ऐसे बात कर रहे हैं मुझसे कि talk to us, talk to us, हमसे बात करो, क्या हो रहा है। So they people are like कि अरे अच्छा ठीक है शांत हो जाओ पहले, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। एकदम से मैं ऑफेंड हो रही हूँ चीज़ों के लिए, वो सब भी फेंक देती थी।
अच्छा।
अभी मैंने बताया ना जैसे एक दो लाइक मैं मतलब घर पे हूँ, मैं नॉर्मल हो गई हूँ, मुझे एक एक बंदे का कॉल आता है जिससे मेरा ट्रीटमेंट चल रहा है, वो मुझे कह रहा है कि कहाँ पर हो, मुझसे बाहर मिलो, तुमने कभी ब्लू फिल्म देखी है, मैं तुम्हें ब्लू फिल्म भेजूँ?
वो ट्रीट करने वाले क्या
हाँ एग्जैक्टली, वो जो बाबा वगैरह होते हैं तो उनके पास नहीं जाना चाहिए। मैं तो बिल्कुल सजेस्ट ही नहीं करूँगी किसी को कि अगर इस तरह के एंजाइटीज़ अटैक हो रहे हैं, पैनिक अटैक्स हो रहे हैं, प्लीज़ गो टू डॉक्टर.
और तो जब आप डॉक्टर के पास गए तो थेरेपीज देते थे, वो कितना लंबा आपका ट्रीटमेंट चला?
थेरेपीज़ में क्या होता है, आपको पहले एक शीट देते हैं वो लोग, लाइक उसमें ना बहुत सारे लाइक कलरफुल सी चीज़ें बनी होती है लाइक कि ये आपको क्या दिख रहा है, राइट। मुझे लाइक मेरे को मेरे को हॉरर वाले शैतान्स दिखते थे, इसके सींग बने हुए हैं, ये ये ऐसे देख रहा है, ये ऐसे कर रहा है। सो वो पूछते थे मुझसे कि यहाँ पर क्या दिख रहा है, ये ये पोस्टर में क्या आपको नज़र आ रहा है, ये क्या कर रहा है। और वो पोस्टर जब मैं मतलब नॉर्मली देखती थी तो वो बिल्कुल अलग ही होता था।
हम्म।
तो डॉग बैठा हुआ है, मुझे अलग ही चीज़ों में मतलब दिख रहे हैं वो सब चीज़।
अच्छा। और और क्या रूटीन रहता था वहाँ पे जहाँ पे ट्रीटमेंट चल
वहाँ पर रूटीन में लाइक मेरे पास्ट एक्सपीरियंस के मतलब जो भी चीज़ें होती हैं वो पूछते थे। अब जैसे कुछ ऐसा पूछ लिया तो मुझे अच्छा, जब मैं ट्रीटमेंट करवा रही थी उसके कुछ तीन चार महीने बाद मेरे जो एनजाइटी अटैक्स हैं ना, जो स्प्लिट पर्सनालिटीज़ में थे वो चेंज हो गए थे। फिर मुझे Split Personality में अटैक्स नहीं आते थे, वो धीरे धीरे चेंज हो गए थे।
अच्छा।
क्या कैश में चेंज?
कैसे क्या हुआ?
लाइक बॉडी बहुत ज़्यादा शिवर करती थी, लाइक एकदम से जैसे शेकिंग होती है ना उस तरह से शेक करने लग जाती थी बॉडी, बैठे बैठे करने करने एकदम कॉर्नर पे चली जाती थी मैं, मुझे हाथ मत लगाओ काइंड ऑफ वाली चीज़ें।
हाँ। हाँ।
हाँ
तो चीज़ें और ये ज़्यादा ख़राब होने लग गई थी या ठीक हो रही थी ये?
हाँ, धीरे धीरे ठीक हो रही थी। सी अब क्या होता है जब साइकोलॉजिकली आप वहाँ होते हो, लाइक एक चीज़ को जब आप ब्रेक करते हो ना तो आपकी एनजाइटी जो है ना वो किसी और चीज़ को एक्सेप्ट करती है। फिर लाइक एक चीज़ कट ख़त्म करी, अगर अभी भी एनजाइटी है ठीक है, वो वाला पैटर्न में आपको रिलीज़ हो गया कि हाँ ये तो मैं कर रही हूँ, वहाँ से जब आप ब्रेक होंगे ना तो जब दूसरे मतलब लाइक आपको लगेगा आप नॉर्मल हो गए हो, बट अभी आप नॉर्मल नहीं हुए हो, तो वो चेंज हो गया आपका डिसऑर्डर, आपकी Personality जैसे पहले थी वैसी नहीं है अब, और एनजाइटीज आपको एंगर इश्यूज होने लग गए या कुछ और मूड स्विंग्स हो रहे हैं बहुत ज़्यादा आपके
हम्म। अच्छा थोड़ा बताएगी जब तेरे को अटैक्स आते थे या फिट्स आते थे तो तो क्या होता था, मतलब बॉडी में क्या होता था?
बॉडी। हाँ ओके, मेरे साथ क्या होता था, एक पैटर्न था लाइक यहाँ पर ना मेरे को पेन स्टार्ट होता था सबसे पहले यहाँ पर और स्टमक में, लाइक कुछ कुछ अजीब से वाइब्रेशंस होना स्टार्ट होती थी।
अच्छा। हम्म।
तो मैं अपनी दादी के पास जाती थी कि लाइक मैं उनको मम्मा ही बोलती हूँ, लाइक मम्मा कुछ हो रहा है मुझे। मम्मा वाज लाइक कि अच्छा अच्छा बैठ जाओ, मतलब एकदम से ऑब्वियसली। तो जैसे मैं बैठती थी तो मुझे एकदम से ही लाइक वो जैसे स्प्लिट पड़ता था ना, जैसे विद्या बालन को बैठे बैठे एकदम से ही हो जाता था, तो सेम एज it is वैसा ही मेरे साथ होता था डिट्टो।
हाँ।
और बैठे बैठे सेकंड में मैं उनको बोल रही हूँ मेरे साथ कुछ हो रहा है, मेरे साथ कुछ हो रहा है, वो मुझे पैम्पर कर रही हैं, पानी पिला रही है, लेट जा, गंगा जल पी ले, कहीं कुछ हो ना जाए हो ना जाए।
हम्म।
सो बट इतनी देर में वो चीज़ें हो ही जाती थी, सेकंड्स नहीं लगते थे।
और कितना टाइम आपका ट्रीटमेंट चला? उन डॉक्टर्स के सामने जब आपको कुछ दिखा रहे हैं तो आप रिबेलियस नहीं होते थे, नहीं मुझे नहीं करना, उनके सामने वायलेंट होना? तो आपने एक्सेप्ट कर
जब वो कुछ ऐसा पूछते थे ना मेरे पास से रिलेटेड जो मुझे नहीं पसंद है तब, वैसे नॉर्मली चीज़ें चल रही हैं चल रही हैं, बहुत सारी चीज़ें पूछते थे, एक्सपीरियंस कैसे थे आपके रिलेशंस के, राइट, घर वाले कैसे हैं।
हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने मेरे पेरेंट्स को बुलाया, उनसे बात करी।
ट्रीटमेंट फिर चला कितने टाइम तक था?
अ, मैंने छः महीने तक लिया था, उसके बाद मैंने खुद से ही ब्रेक कर दिया था, क्योंकि मैंने बताया ना Chandar and Sumit was like कि एक्सेप्टेड एक्सेप्टेड, खुद से ही एक्सेप्ट करना है और तुम ठीक हो जाओगे। तो वो फिर मैंने एक बार ना डिटर्मिनेशन कर लिया कि अब मुझे ठीक होना है, कब तक।
तो उससे उसके बाद से फिर there was no looking back.
अच्छा, इस इस ट्रीटमेंट में कुछ मेडिसिन या कुछ ऐसा कुछ भी होता था?
हाँ, मेडिसिन आपको दी जाती है, वो हैप्पी हार्मोन्स वाली मेडिसिन होती है, बट वो इतनी स्ट्रॉन्ग होती है कि आप सो जाते हो, बहुत लंबे टाइम तक आपको नींद आती रहेगी।
अच्छा।
और हेयर फॉल्स के इश्यूज़ भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मतलब सबके सिम्टम्स अलग होते हैं। मुझे जैसे बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो गया था, नींद बहुत आने लग गई थी, एनर्जीज ही नहीं रहती थी, डाउन रहती थी, मूड स्विंग्स हो रहे थे स्टार्टिंग स्टार्टिंग तो बहुत ज़्यादा।
और जब तू रिकवर हो रही थी उसके बाद तक भी मेडिसिन लेनी पड़ती थी या फिर एकदम से मेडिसिन
सी मेडिसिन तो डॉक्टर कहते हैं आप जितनी जल्दी बंद कर दो उतना अच्छा है।
तो अब आप हो थेरेपीज या किसी से बात करते रहते हो, कैसे अपनी मेंटल हेल्थ सही कैसे रखते हो?
अभी तो ठीक है, मैं I try to make myself busy. अभी भी मुझे एंगर इश्यूज़ हैं, ऐसा नहीं है।
जब आप अकेले में बैठते हो तो कभी होता है आपका माइंड हावी हो रहा है आप पे, आपको रियलाइज होता
नहीं, अब तो बिल्कुल भी नहीं, ख़त्म हो चुका है बिल्कुल अब।
अभी कैसे एंगर इश्यूज आते हैं?
एंगर इश्यूज जैसे छोटी छोटी चीज़ों पे बहुत ज़्यादा एंगर इश्यूज़ हो रहे हैं, मैं बहुत ज़्यादा रिएक्ट कर देती हूँ समटाइम्स।
वो तो फिर हर कोई लड़कियाँ कर ही देती हैं अक्सर।
है?
<laughs> मजाक कर रहा हूँ। अच्छा, अरे यार ये अलग केस है भाई।
सही है।
भाई वैसे हाँ।
भाई वैसे बहुत लोग ना भटक जाते हैं यार, सही बात है।
पर इंसान पता क्या पता भी तो नहीं चलता ना बहुत बार कि मुझे हो क्या रहा है। मेन दिक्कत तो ये है।
हमारे पेरेंट्स को लगता है, सी दो चार लोगों ने बोल दिया बाहर के कि अच्छा, एक बार ऐसा भी हुआ, मैं अपनी दादी के साथ मार्केट जा रही हूँ, पीछे से एक पंडित जी आते हैं और ऐसे मेरे सर पे हाथ रखते हैं, मेरी दादी को कहते हैं इसके ऊपर जिन है।
हम्म। अच्छा जी।
हाँ, मतलब I don't know उन लोगों को कैसे मतलब मेरी Personality का पता लगता था। मैं रैंडमली, मैं तो दादी के साथ रैंडमली चल रही हूँ, वो एकदम से ही आके बोल देते थे।
हम्म।
उनका उनको मतलब वो मेरे को ऐसा लगता है कि बहुत अच्छे से माइंड रीड करना जानते हैं वो लोग, फेस रीडिंग अच्छी है उन लोगों की
हाँ।
कि इसकी वो मतलब नॉर्मल नहीं लग रहा शक्ल से, माइंड में कुछ स्टेबिलिटी नहीं है,
कि किसको टारगेट करना है। हाँ एग्जैक्टली।
वैसे ते, मतलब अगर तू बता सकती है कि अ, इतना क्या अटैचमेंट था कि दादू से कि भाई अ, मतलब ऐसे क्या पैम्पर करते थे वो कि इतना अटैचमेंट हो गया?
ऐसे मतलब लाइक एवरी टाइम मैं स्कूल जा रही हूँ, सुबह उठी सो मतलब मेरे को लाइक करेले का जूस पिलाना, खाना मतलब खुद से देना, रात को आ रहे हैं तो चलो घुमा के लेके आता हूँ, यहाँ चलते हैं।
हम्म।
मेरे को कढ़ाई वाला दूध बहुत पसंद था, आइसक्रीम वाला होता था एक मैंगो वाली, तो चलो हम चल रहे हैं। मेरे घर के पास ना रबड़ी और लाइक रसगुल्ले मिलते थे, तो वो मेरे को I am very fond of that, चलो वहाँ चल रहे हैं।
तो डॉक्टर ने बताया ये सिर्फ उस अटैचमेंट की वजह से ये हुआ, और भी कोई रीजंस थे?
फीलिंग सप्रेस कर लिया आपने, ऐसा था?
अटैचमेंट्स की वजह से भी, और लाइक जैसे लड़के मुझसे पहले पूछते थे कि चलो हम यहाँ चल रहे हैं, लाइक टच करना, वो सब चीज़ें भी मेरे को बहुत ज़्यादा लाइक हाँ ट्रोमाज होने लग गए थे उन चीज़ों को भी, वो दिल में बैठ गया था लाइक ये नहीं, ये लड़का गलत है भाई, ये इसलिए आ रहा है, इसने मुझे टच किया, इसने मुझे किस कैसे कर दिया।
ट्रॉमा था आपको? ओ।
तो वो चीज़ें भी धीरे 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 मैं उन चीज़ों को भी लाइक बहुत ज़्यादा गलत वे में लेके जाने
और घर पे भी इतनी पैम्परिंग नहीं होती थी दादू के बाद।
नहीं, सब बिज़ी हो गए थे ना, स्कूल से आ रही हूँ, दादू नहीं है तो फिर थोड़ा सा।
टाइम नहीं दे पाते वो।
तू भी कोई बता रही थी तेरी फ्रेंड के साथ कुछ हुआ था?
हाँ मतलब मैंने मतलब ऐसे प्रॉपर पर्सनालिटी डिसऑर्डर नहीं था उसको, ऐसा कुछ भी नहीं था। मतलब मैं हम एक बार ऐसे बैठे हुए थे, तो मेरी एक फ्रेंड है काफ़ी अच्छी, मतलब मैं उसके साथ एक साल एक डेढ़ साल रही हूँ। तो उसकी ना उसके बॉयफ्रेंड से किसी बात पे लड़ाई हुई थी, तो हम लोग ऐसे ही बैठे हुए थे आपस में, तो उसका बॉयफ्रेंड उससे लड़के चला गया, वो और मैं अकेले थे।
हम्म।
तो मैंने नोटिस किया वो शिवर करने लग गई, और शिवर करने के बाद में वो मतलब बहुत लाउड आवाज़ में बोलने लग गई, आवाज़ चेंज करके। फिर उसने मुझे बोला कि मतलब वो पता नहीं क्या क्या बोल रही थी, मुझे समझ में भी नहीं आ रहा था, मतलब किसी का नाम ले रही थी या कुछ बोल रही थी कि मैं ये कर दूंगी, मैं वो कर दूंगी।
हम्म।
तो मैंने ना उसके बॉयफ्रेंड को कॉल किया, मैंने बताया ये ये हो रहा है, उसको उसको बिलीव ही नहीं हुआ। उसने बोला कि हो रहा होगा कुछ, मैं नहीं आ रहा, वो गुस्से में चला गया। तो वो ना मतलब ऐसे ऐसे करते करते बहुत चीज़ें हो रही थी, तो मुझसे वो कंट्रोल नहीं हो पा रही थी। मतलब मैंने उस उसने मेरा फ़ोन छीन लिया, मैंने उसको दोबारा कॉल करने के लिए बोला ना कि मुझसे कंट्रोल नहीं हो रही है, तो मैंने दोबारा कॉल करने के लिए बोला किसी को, तो उसने फ़ोन छीन लिया।
हाँ।
मतलब मुझसे वो कंट्रोल ही नहीं हो रही थी, इतनी उसके अंदर पावर आ गई उस टाइम।
तो वो क्या कर रही, धक्का दे रही थी तेरे को भी कुछ?
मतलब मैं उसके हाथ से फ़ोन ले रही हूँ, मतलब वो टेढ़ी मेढ़ी हो रही है, मतलब अपना बॉडी उसकी कहाँ जा रही है, मुझे कुछ मतलब मैं बहुत पैनिक कर रही थी उस टाइम पे, क्योंकि मैंने ये चीज़ पहली बार देखी।
हम्म।
तो फिर उसके बाद ना अ, मैंने उसको बोला, मैं गई वहाँ पे उसको कॉल करके, मेरा एक फ्रेंड था और उसका बॉयफ्रेंड था उस लड़की का, तो वो दोनों आए, मैंने उनको बताया कि ये ऐसे ऐसे कर रही है, तो उनके सामने उसने वही चीज़ें दोबारा कर रही थी, मतलब तक तब तब तक वो, और वो उनसे तीन लोग थे हम, दो मेरे फ्रेंड्स और मैं, हम तीनों से भी वो कंट्रोल नहीं हो रही थी।
हम्म।
वो कह रही थी कि मेरी मम्मी को कॉल करो, मतलब वो बाहर से है, दिल्ली के आउट ऑफ हाँ कहीं से।
हाँ। हाँ।
तो उसने बोला मैं ये कर दूंगी, मैं वो कर दूंगी, मैं मर जाऊंगी, और ये सारी चीज़ें बोलने के बाद में वो हम सारे शौक होकर उसको देख रहे हैं कि ये हो क्या रहा है, मतलब हमें कुछ भी नहीं समझ में आ रहा था।
और तुम्हारे साथ वायलेंट भी हो रही थी वो?
बहुत ज़्यादा, मतलब किसी को हिट कर रही है, मतलब उन्होंने दोनों ने भी पकड़ा हुआ है, बट वो दो लड़कों से भी कंट्रोल नहीं हो रही है, मुझसे तो क्या ही होती। फिर उसके बाद में मेरा फ़ोन फेंक दिया था उसने। तो उसके बॉयफ्रेंड ने ना अ, बोला कि ये ड्रामे कर रही है, चलो हम सारे चल रहे हैं, उसको छोड़ दो। तो फिर मैं हम वो ना दो लोग बाहर निकल के गए लड़के, और वो कहीं भाग गई, मतलब वो हाँ वो छत पे गई थी।
तो वो छत पे गई तो कह रही थी?
मतलब हम उसको सारे में ढूंढ रहे हैं नीचे जाके, मतलब टाइम हो रहा था शायद से थ्री ए एम, और हम लोग उसको नीचे जाके ढूंढ रहे कि पार्क में तो नहीं चली गई, कहीं चली तो नहीं गई, बोल भी रही थी कि ये कर लूंगी वो कर लूंगी, कुछ कर तो नहीं दिया इसने। हम सारे में ढूंढ के आए, वो कहीं नहीं मिली। मैं उसको बार बार कंटिन्यूअसली कॉल कर रही थी कि कहाँ है, उठाए तो सही, किसी की कॉल नहीं उठाई। एक बार उसने मेरा कॉल पिक किया, मुझे लगा पता नहीं क्या है, मुझे पता ही नहीं चल रहा था क्योंकि रात का टाइम था। मैंने उससे पूछा कहाँ है तू, उसने मुझे बोला कि मैं नहीं आऊँगी। फिर बहुत देर बाद ढूंढने के बाद ना उसके बॉयफ्रेंड ने याद किया, मतलब उसने पहले किया होगा ऐसा कभी, मुझे नहीं पता था because मेरे सामने पहली बार हो रहा था। तो वो जाके उसको ना छत पे से लेके आया, तो उस फिर उसके बाद उसको ला के वो तब भी पैनिक ही कर रही थी, तो उसको ना पानी के नीचे खड़ा कर दिया कपड़ों के साथ में ही, शावर चला दिया।
अच्छा।
तो उसके बाद उसको पानी में खड़ा रखा, मतलब पाँच मिनट तक उसको शांत किया, उसके बाद वो शांत हुई। और फिर मतलब उसको पैनिक अटैक हुआ था वो, मतलब कोई होता है ना किसी किसी को एनजाइटी हो जाती है, लड़ाई हो
बहुत ज़्यादा फीलिंग्स एकदम से आ जाए तो माइंड प्रोसेस नहीं कर पाता, इसे एक्सप्रेस कैसे करना है, ऐसा ऐसा ही होता है।
किसी के साथ। हाँ।
हाँ, मतलब बिल्कुल, मतलब बहुत सारे ना इमोशंस होते हैं जो आप एक्सप्रेस ही नहीं कर पाते हो समटाइम्स।
हम्म।
तो वो धीरे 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 धीरे, सी प्रॉब्लम क्या हो रही है, मुझे आइसक्रीम खानी है बट ऑब्वियसली अब फैमिली बैकग्राउंड से मैं इतनी स्ट्रांग नहीं हूँ, मैं क्या कर रही हूँ, मैं कॉम्प्रोमाइज़ कर रही हूँ, ठीक है छोड़ो, मेरे को कुछ और खाना है, मैं कॉम्प्रोमाइज़ कर रही हूँ, छोड़ो। तो वो बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं मेरे साथ कि मुझे ये क्यों नहीं मिल रहा, मुझे ये क्यों नहीं मिल रहा, मुझे क्यों नहीं मिल रहा, मेरे को चाहिए ये सब।
और ये सब याद रखते तुम सारी चीज़ें कि ये सब ये फिर सब पाइल अप हो जाता है।
मेरे को तो नहीं याद रहता था, मैं तो इवन मेरे को खुद नहीं याद रहता था। मैं तो ऐसे छत छज्जे पे खड़ी हुई हूँ, मेरी दादी वहीं है, तो मेरी दादी को एक, एक बार मैं छत से कूद गई थी, तो हाँ मैं तब उस सिचुएशन में ही नहीं थी, वो तो ठीक है फर्स्ट फ्लोर ही था, मतलब ज़्यादा वो नहीं था, वो तो उसमें ना वो थड़ी बनी हुई थी तो इतना मुझे लगा नहीं।
कौन सी मंजिल से?
सो I was like वो मतलब कोई और भी खड़ा हुआ है, मैं उनको उसको बोल रही हूँ अगर मैं यहाँ से धक्का दे दूँ तो, मैं वहीं छज्जे पे बैठी रहती थी, मैं यहाँ मैं वो देखती रहती हूँ नीचे कि मैं यहाँ से जंप कर जाऊँगी।
हम्म। तो वो गई कूदने ही थी, बट उसका बॉयफ्रेंड इतने में चला गया और उसको ले आया। तो उसने बाद में बताया, मैं हम बाद में डिस्कस कर रहे थे ना, उसको कुछ भी नहीं पता था कि उसने किया क्या है, मतलब उस वो सब भूल गई थी। फिर उसने बोला, उसके बॉयफ्रेंड ने बताया कि डिस्कस मत करना क्योंकि उसको पता भी नहीं है, इसने एक बार पहले भी करा था, हमारी ऐसे लड़ाई हुई थी, तो शायद उसको अटैचमेंट इतनी थी कि उसको एनजाइटी हुई, फिर उसको पैनिक अटैक में वो चेंज हो गया वो।
वैसे आ, जैसे आपने ट्रीटमेंट्स ली तो डॉक्टर ने मतलब आसपास वाले आपके फैमिली वालों के लिए कुछ बताया था कि इनके साथ ऐसे बिहेव करना चाहिए? मैं इसलिए पूछ रहा हूँ ताकि अगर हमारे व्यूअर्स में से कोई देख रहा है और या हमारे साथ कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए तो हमें कैसे टैकल करना है।
बिल्कुल, आप, आप you have to be very calm, very calm, very patience, मतलब आपको पेशेंस रखने हैं पहले तो। नॉर्मली बात करो, व्हाट्स the problem, हाँ हाँ बिल्कुल, क्या प्रॉब्लम है,
play along करो, काउंटर मत करो, है ना।
क्या हो गया है, राइट। उसको पहले एक कंफर्ट जोन में लेकर आओ कि उसको पहले मतलब धीरे धीरे कंफर्टेबल बोलते हैं ना, उसको पहले कंफर्टेबल करना बहुत ज़रूरी है। उसको ये नहीं लगना चाहिए कि आप उसके दुश्मन हो।
और ये सब ना बताओ कि वो जो हो रहा था जब वो उस Personality में थी वो क्या क्या गलत कर रही थी, ये चिल्लाना ये सब, उसको बोलना नहीं होता उस उस पर्सन से ये सब चीज़ें।
हाँ।
बिल्कुल नहीं बताना होता, आप तब तक उसको नहीं बता, बता सकते। ऑब्वियसली वो, वो एक टाइम के बाद फिर ऑफेंड हो जाएगी ना, पता लगे आपने उसको बोला तू ऐसे कर रही थी और आपको थोड़ी पता है वो उसी Personality में बैठी है या फिर वो नॉर्मल हो चुकी है, आपको नहीं पता।
ये भी एक असमंजस है।
बट हम लोग अ, मतलब वो खुद बाद में डिस्कस उसको बता दिया था, उसके बॉयफ्रेंड ने ही मतलब शांति से बताया था।
तो बाद में डिस्कस कर रहे थे तो वो हंस के बात करती है कि मैंने एक बार ऐसे किया था, तो उसको अब ऐसा कुछ नहीं है।
एक ही बार ही हुआ था वो तेरी जो तेरी फ्रेंड है।
मेरे सामने तो एक बार ही हुआ था लड़ाई के बाद, उससे पहले शायद एक बार हुआ था, वो बताया था मुझे, मेरे सामने नहीं हुआ।
उससे पहले एक बार था दो।
मैंने जब अपनी वीडियो देखी I was like मैं बहुत थोड़ी सी शॉक्ड हो गई। फिर जब मैं लाइक एक्टिंग वगैरह करने गई तो वहाँ पे मॉड्यूलेशन सिखाते हैं ना, तो तब जाके वो मॉड्यूलेशन सेम मेरे सामने आई। So now I can do that, अब मुझे पता है हाँ मैं ऐसे बोलती थी।
ओ।
और एक चीज़ और, अ, उसके ना मतलब उसको ऐसा मतलब वो कंट्रोल नहीं हो रही थी किसी से। फिर उसके बॉयफ्रेंड ने मुझसे बोला इसके सामने ना इसकी मम्मी का नाम ले या उसके पापा का, वो डरती थी अपने पापा से, तो उसने बोला कि इसके साथ इसको बोल के मैं तेरे पापा को कॉल कर रही हूँ, इसकी वीडियो बना, इसके पापा को कॉल कर। तो वो तब थोड़ा चुप हुई, तब जाके थोड़ा सा मतलब वो चुप हुई, वरना उससे पहले तो वो किसी से कंट्रोल नहीं हो रही थी।
ऐसा होता है?
बिल्कुल होता है, क्योंकि वो अलग सिनेरियो में होती है ना।
जिनसे आप डरते हो उनका वो हो तो।
सी मैं तो किसी से डरती ही नहीं थी ना, मेरे साथ प्रॉब्लम ही यही थी।
आपका कुछ ज़्यादा ही अलग नेक्स्ट लेवल पे था मतलब।
मेरा तो बिल्कुल ही नेक्स्ट लेवल पे था। कोई एक ने तो बोल दिया था इसके अंदर चालीस चालीस भूत हैं, इसके अंदर दस जिन हैं और अलग अलग मतलब भूत हैं इसके अंदर चालीस, मतलब चालीस होना बहुत बड़ी बात होती है। अब मतलब बहुत ज़्यादा पैसे लूटते हैं वो लोग, ए, मतलब एक एक लाख दो दो लाख ऐसे लूटते हैं आपसे सामान मंगा मंगा के।
तो आपने इतने दिए थे उस टाइम पे? हाँ।
मेरे घर वालों ने दिए थे बिल्कुल, क्योंकि ऑब्वियसली उनको लग रहा था कि क्या पता सच में हो। डॉक्टर्स के पास ले गए, हॉस्पिटल में ले गए, तो मेरे को सिरिंज वगैरह लगी है, मेरा हाथ इतना स्वेल हो जाता था।
तो कोई ऐसा आदमी नहीं मिला कभी इसी इसी टाइप में बाबा में कि वो सच बता दिया हो किसी ने कि बोला हो कि भाई नहीं कुछ नहीं है ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं, क्योंकि वहाँ पर तो सारे वही बैठे हुए हैं ना लोग जिनको मतलब जिनके फैमिलीज को लगता है कि हाँ इसमें कुछ है। आपको कोई गाइड करने वाला ही नहीं है।
और अगर तू अ, उस वी, बता सकते हो उस वीडियो में क्या हुआ था जो तेरी बॉयफ्रेंड ने रिकॉर्ड करी थी?
मैं अच्छा मतलब कि प्रॉपर बोल के ही बताना है क्या? <laughs>
मतलब तू बता दे ऊपर ऊपर से कि क्या तू के तूने मतलब पहले क्या किया कर क्या रही थी उस वीडियो में?
कुछ नहीं, लाइक अटैक्स पड़ रहे थे, मैं कोने में बैठी हुई हूँ, वो क्वेश्चंस कर रहा है, I am Bengali, तो he was like अच्छा ब- बोल के दिखाइए ज़रा बंगाली, बोल के दिखा if you are Bengali.
फिर बोल रही थी?
नहीं आप बोल ही नहीं पाई, क्यों क्यों बोलूँ मैं, कौन है तू?
अच्छा हाँ।
ऑब्वियसली मुझे आती नहीं ना, क्योंकि अंदर कुछ है ही नहीं ना, वो मेरी साइकोलॉजिकली प्रॉब्लम चल रही थी ना तब, कुछ है ही नहीं। तो he was like अच्छा कहाँ से हो, मैं I was like Kolkata. तो चलो फिर हम चल रहे हैं, कहाँ पर कोलकाता में, घर का एड्रेस बता, हम भी तो मिल के आए ना, तेरे मम्मी से मिलाएं पापा से मिलाएं, सबसे खाएंगे अपना अच्छे से वहाँ जाकर, लाइक फिश वगैरह मम्मा बनाएंगी, तेरे को भी पसंद ही होगी ना, चल मिल के आते हैं। तो इस तरह से बातें हो रही है, सामान फेंक रही हूँ मैं उठकर, और मेरे को ये खाने के लिए ला कर दो। वाज लाइक चलो बाहर घूम के आते हैं, मैंने नहीं जाना, मेरा हाथ छोड़, कौन है तू, निकल यहाँ से। <laughs>
भाई ये भी एक सही में यार एक अच्छा अच्छी इंफॉर्मेटिव ये पॉडकास्ट था क्योंकि बहुत ज़रूरी है यार लोगों को ये साइड भी जानना क्योंकि हम अपने पॉडकास्ट में भी बहुत ज़्यादा पैरानॉर्मल चीज़ों की बात करते हैं।
यार ये तो अलग ही सीन है भाई।
और जो चीज़ें तेरे साथ हुई हैं अक्सर हमने ये सुनी है। और जैसे किसी को भी उठा देना, इतनी पावर आ जाना, फिर लोग कहते हैं इसके अंदर इतनी पावर कैसे आ गई, इसने एक आदमी को उठा दिया, इसने उसको उठा दिया, तो ये थोड़ा लोग अंधविश्वासी होकर थोड़ा वहाँ चले जाते हैं और फिर
डॉक्टर्स को समझ नहीं आ रहा।
एक्चुअली में ह्यूमन के अंदर ऑलरेडी बहुत पावर होती है। सी एक होता है लाइक बोलते हैं ना कॉन्शियस अनकॉन्शियस माइंड होता है, तो जब आप अपने अनकॉन्शियस माइंड में जाते हो ना तो वो बहुत पावरफुल है, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है।
हाँ। ऑल राइट गाइज, इस पॉडकास्ट को यहीं पे ख़त्म करते हैं। और अगर आपको ये पॉडकास्ट थोड़ा सा भी बढ़िया लगा है और आप अगर आपको कोई फ्रेंड, फैमिली या कोई भी दोस्त ऐसी कुछ चीज़ें फेस कर रहा है और आपको लगता है ये पॉडकास्ट उसके लिए फ़ायदेमंद होगा तो प्लीज़ इसको शेयर कर दें और हम लोग को भी सब्सक्राइब कर दें। एंड इन दोनों को भी आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, नताशा एंड खुशी को इनके इंस्टाग्राम नीचे मेंशन है। That is it. और थोड़ा सा अपना भी ख्याल रखें, अंधविश्वासी ना बने किसी भी चीज़ को लेकर। ये मत बोलो कि भाई भूत चढ़ चुका है, ये चलो भाई चलो, ऐसे भी मत करो और ऐसे ही मत करो कि बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हो। तो अपना ख्याल रखो, हम आपसे मिलेंगे नए पॉडकास्ट में। Till then bye bye, see you, love you all and that is it.
Bye bye.
Bye.